नमस्कार, आप सभी का BYJU'S Government Exams Prep में बहुत स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज के इस सत्र में हम लोग द हिंदू समाचार पत्र में 31 मार्च 2021 को प्रकाशित प्रमुख समाचारों और आलेखों का विश्लेषण करेंगे। यह सत्र सिविल सेवा, प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा दोनों के लिहाज से ही महत्वपूर्ण रहेगा। इसके अलावा स्टूडेंट्स, मैं आप लोगों को एक जानकारी देना चाहता हूं, क्योंकि 30 मार्च को होली के अवकाश के कारण द हिंदू समाचार पत्र का अंक हम लोगों के लिए उपलब्ध नहीं था, इसलिए 30 मार्च का जो वीडियो है वो आप लोगों के लिए उपलब्ध नहीं हो पाया था। आइए आज के सत्र को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं प्रमुख विषयों को जिनको हम इस सत्र में संबोधित करने वाले हैं। स्टूडेंट्स, सबसे पहले 29 मार्च को जो मैंने आप लोगों से प्रश्न पूछे थे उन अभ्यास प्रश्नों के उत्तर मैं बताऊंगा आप लोगों को। उसके बाद आर्थिक विकास का समावेशी मॉडल क्या होना चाहिए और भारत के आर्थिक विकास के मॉडल में क्या समस्याएं हैं, इस पर एक बहुत अच्छा आलेख बन पड़ा है, आप लोग बहुत ध्यान से देखिएगा इसको। इसके बाद महिला डेयरी किसानों के संबंध में एक बहुत सकारात्मक आलेख है ये। इसके बाद शैक्षिक उत्कृष्टता में सुदूर क्षेत्र कोई बाधा नहीं है, उम्मीद की एक किरण जगाता हुआ आलेख है ये वास्तव में, अगर इसको मैं कहूं तो एक शब्द में आप लोगों के लिए। इसके बाद भविष्य की तैयारियों के अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय महामारी संधि की जरूरत के संबंध में डब्ल्यू एच ओ के जो प्रमुख हैं उन्होंने ये बात कही है। इसके बाद हम लोग भारत और बांग्लादेश संबंधों की बात करेंगे, फिर हम Tiau नदी को देखेंगे जो कि भारत और म्यांमार के बीच बहती है। फिर हम लोग लाइकेनाइड तितलियों की बात करेंगे, पॉक्सो अधिनियम की बात होगी, तत्पश्चात हार्ट ऑफ़ एशिया सम्मेलन और तापी परियोजना की बात करेंगे हम लोग। इसके बाद वैक्लेव हैवेल मानवाधिकार पुरस्कार, फिर न्यू डेवलपमेंट बैंक और इसके बाद प्रारंभिक परीक्षा अभ्यास प्रश्न और फिर मुख्य परीक्षा अभ्यास प्रश्न और उत्तरों की रूपरेखा। आइए सत्र को आगे बढ़ाते हैं। सबसे पहले देखते हैं प्रारंभिक परीक्षा अभ्यास प्रश्नों के उत्तर। और पहला प्रश्न है हमारे सामने, निम्नलिखित में से कौन सा या से कथन सही है या है। पहला है unique land parcel identification number योजना देश के प्रत्येक भूखंड के लिए 14 अंकों की पहचान संख्या जारी करने की योजना है। सत्य कथन है ये वाला। इसे भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण द्वारा क्रियान्वित किया जा रहा है। जी नहीं, इसे भूमि संसाधन विभाग द्वारा क्रियान्वित किया जा रहा है, जिसका संबंध ग्रामीण विकास मंत्रालय के साथ में है।
इसके बाद तीसरा है, यह डिजिटल इंडिया भूमि अभिलेख आधुनिकीकरण कार्यक्रम का हिस्सा है, सत्य है 2008 से इसको आरंभ किया गया था। और चौथा है, इसका उद्देश्य भूमि धोखाधड़ी और संदिग्ध भूमि स्वामित्व को समाप्त करने के अलावा सार्वजनिक परियोजनाओं के लिए भूमि अधिग्रहण को आसान बनाना है, चौथा भी सही है। तो एक, तीन और चार सही जवाब हो गए इसके तो इसका डी हो जाएगा राइट आंसर। आगे बढ़ेंगे, टिपरा लैंड आंदोलन की प्रमुख मांग क्या है? तो सी हो जाएगा इसका सही जवाब, आदिवासी क्षेत्रों में स्वदेशी त्रिपुरी लोगों के लिए भारत में एक अलग राज्य। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए राज्यों में से कौन सा राज्य बंगाल की खाड़ी में आने वाले उष्णकटिबंधीय चक्रवातों में सबसे अधिक प्रभावित होता है? तो इसका जवाब है ओडिशा। आगे बढ़ेंगे स्टूडेंट्स, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा या से कथन सही है या है? पहला है पौंग बांध झील वन्य जीव अभ्यारण्य उत्तराखंड में स्थित है। जी नहीं, इसका संबंध हिमाचल प्रदेश से है, पहला वाला गलत हो जाता है। ये ब्यास नदी पर है, महाराणा प्रताप सागर भी कहते हैं, दूसरा सही है और तीसरा भी इसका सही है क्योंकि यह राष्ट्रीय महत्व की आर्द्र भूमि भी है और रामसर सम्मेलन के तहत रामसर स्थल के रूप में भी इसको घोषित किया गया है। तो दूसरा और तीसरा सही हो जाता है, डी इसका सही जवाब होगा। आगे बढ़ेंगे स्टूडेंट्स, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है हमारे सामने एक, यदि आप घड़ियाल को उनके प्राकृतिक आवास में देखना चाहते हैं तो उन्हें देखने के लिए निम्न में से कौन सी सबसे अच्छी जगह होगी? और जवाब है इसका चंबल नदी। आइए स्टूडेंट्स, हम लोग खबरों के सेगमेंट पर चलते हैं और जरा देखते हैं अपने पहले आलेख को। तो हमारा पहला आलेख जो है पेज संख्या छह से लिया गया है, जी एस थ्री इकोनॉमी के साथ में इसको हम लोग जोड़ सकते हैं। बहुत शानदार आलेख है, बहुत ध्यान से देखिएगा आप लोग इसको। India does not shine when only some gleam. लेखक कहते हैं कि जब केवल कुछ ही लोग चमचमा रहे हैं तो भारत अच्छे तरीके से चमचमा नहीं सकता है। मतलब कि शाइनिंग इंडिया तब तक नहीं होगा जब तक कि भारत के अंदर में विषमता व्याप्त है और संपत्ति पर केवल कुछ ही लोगों का अधिकार हो रखा है। आइए देखते हैं जरा। लेखक कहते हैं कि संपत्ति का असमान वितरण भारत के विकास के सामने एक बहुत बड़ा चैलेंज है और इस चुनौती से भारत पार कैसे पाएगा, इसके लिए भी लेखक कहते हैं कि देखिए, जमीनी स्तर से अगर हम विकास के मॉडल को जोड़ दें, बहुसंख्यक आबादी तक इस विकास का हम लोग लाभ पहुंचा सकें, तो निश्चित रूप से भारत के विकास पर जो एक प्रश्न चिन्ह है वो प्रश्न चिन्ह क्या होगा, हट जाएगा।
तो ये तो मैंने एक एकदम इसका हृदय बता दिया आप लोगों को, सारांश बता दिया आपको। अब जरा बात करते हैं इससे जुड़े हुए अन्य बिंदुओं की भी, जहाँ से यह आलेख और स्पष्ट होगा आपको। देखिए, लेखक कहते हैं कि वैश्विक भुखमरी सूचकांक 2020 में भारत 107 देशों में चौरानवेवें स्थान पर रहा, जो कि निश्चित रूप से बहुत गंभीर स्थिति है। इसके अलावा वैश्विक खुशहाली रिपोर्ट की अगर हम लोग बात करते हैं तो 2021 में हमारा एक रैंक है और 2020 में ये एक रैंक थी, तो बहुत बड़ा अंतर नहीं है यहाँ पर। अब ये सूचकांक और ये सूचकांक इस बात को दिखाते हैं कि भारत के जनमानस के बीच में सब कुछ ठीक नहीं है। आगे बढ़ते हैं। वैश्विक खुशहाली रिपोर्ट के बारे में कुछ एक बिंदु आपको जान लेने चाहिए। प्रारंभिक परीक्षा को ध्यान में रखते हुए विशेष रूप से इस रिपोर्ट को ध्यान रखेंगे संयुक्त राष्ट्र के तत्वावधान में सतत विकास समाधान नेटवर्क के द्वारा जारी किया जाता है। आगे देखेंगे जरा, वैश्विक भुखमरी सूचकांक की मैं बात कर रहा था तो इस सूचकांक को आयरलैंड स्थित एक एजेंसी कंसर्न वर्ल्ड वाइड और जर्मनी के एक संगठन वेल्ट हंगर हिल्फे के द्वारा संयुक्त रूप से तैयार किया जाता है। ये फैक्चुअल जानकारियाँ हैं, कुछ आप लोग ध्यान रखेंगे इस पर। और जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स है, इसका जो स्कोर है वो चार संकेतकों के आधार पर निकाला जाता है। अल्पपोषण, जब कैलोरी की मात्रा कम मिले। इसके अलावा चाइल्ड वेस्टिंग, इसका अर्थ क्या होता है? ऊंचाई की तुलना में वज़न का कम होना, जो कि कुपोषण को दिखाता है। चाइल्ड स्टंटिंग, और ये क्या दिखाता है? उम्र की तुलना में कम ऊंचाई, तो ये और ज़्यादा कुपोषण को दिखाता है, क्योंकि उम्र बढ़ी लेकिन ऊंचाई नहीं बढ़ी। और इसके अलावा बाल मृत्यु दर, पाँच वर्ष से कम आयु के बच्चों की मृत्यु दर। स्टूडेंट्स आप लोग ध्यान रखेंगे इस बिंदु को बहुत अच्छे से कि जीएचआई के अंदर में जब बाल मृत्यु दर की बात करते हैं तो उम्र कितनी वहाँ पर है? पाँच वर्ष से कम। ऐसे आंकड़े पूछ लिए जाते हैं कई बार जो है, और फिर बच्चे वहाँ पर फंस जाते हैं। अब जरा आगे बढ़ते हैं। लेखक कहते हैं कि वर्तमान जो महामारी है, इसने जो हमारा आर्थिक मॉडल है, इसकी कमियों को सबके सामने ला करके रख दिया है। गरीब और गरीब हो गए, यहाँ तक कि बहुत तेज़ी से वो गरीब हुए, और उनकी स्थिति में कोई सुधार होता हुआ भी नहीं दिख रहा है। और अगर आंकड़े उठा के देखें तो इस महामारी के दौर में भी भारत में जो कुछ बड़े अमीर लोग थे, उनकी संपत्ति में इजाफा हुआ। अगर वर्तमान में हम शेयर बाज़ार पर निगाह डालें तो वो बहुत तेज़ी के साथ में ऊपर बढ़ता हुआ दिखाई पड़ रहा है। लेखक फिर यहाँ पर कहते हैं कि शेयर बाज़ार जीडीपी का पैमाना नहीं हो सकता, विकास का पैमाना नहीं हो सकता, क्योंकि वो एक पक्षीय तस्वीर हमारे सामने ला करके रखता है।
लेखक फिर कुछ आंकड़े हमारे सामने रख करके अपनी बात को सिद्ध करने का प्रयास करते हैं। जैसे भारत की जो वायु है, उसकी अगर हम बात करें तो कुछ वैश्विक अनुमानों के अनुसार 179th रैंक है भारत का दुनिया के 180 देशों में, जो कि बहुत ही खराब स्थिति है। अगला एक बिंदु है जल के संदर्भ में, तो 122 देशों के अंदर में 120वीं रैंक है भारत की। अब लेखक यहाँ पर कहते हैं कि विश्व के अंदर में विकास की जो रणनीतियाँ हैं, वो ज़रूरी नहीं है कि स्थानीय स्तर पर भी लागू हो जाएँ, क्योंकि जो स्थानीय लोग हैं उनको ज़्यादा बेहतर तरीके से पता है कि वो अपना विकास किस प्रकार से कर सकते हैं। तो विकास को स्थानीय स्तर पर लोगों के द्वारा हमें संबद्ध करना पड़ेगा, और जब हम इन दोनों चीजों को जोड़ पाएँगे तो निश्चित रूप से हम सतत विकास की प्रक्रिया की तरफ आगे बढ़ पाएँगे और अधिक से अधिक लोग इसके साथ में जुड़ पाएँगे। कहने का अर्थ यह हुआ कि जो वैश्विक समाधान है उनसे वैसी उम्मीद नहीं की जानी चाहिए कि स्थानीय स्तर पर भी वो अच्छे परिणाम लेकर के आएँगे। सामान्यतः स्थानीय स्तर पर उनके बहुत अच्छे परिणाम नहीं आते हैं। आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स। लेखक यहाँ पर कहते हैं कि निश्चित रूप से भारत का एक लक्ष्य है कि हमारी जीडीपी को पांच ट्रिलियन डॉलर तक लेकर के जाना है, और इसके लिए जो प्रयास किए जा रहे हैं उन प्रयासों पर भी इस आलेख में प्रश्न उठाया गया है। जैसे अमीरों को मदद की जा रही है। दरअसल जो हमारा वर्तमान आर्थिक मॉडल है वो इस सिद्धांत पर काम करता है कि जो अमीर हैं उनको धन दिया जाए, उनको अनेक किस्म की आर्थिक मदद दी जाए, फिर वो लोग क्या करेंगे, उद्योग धंधे स्थापित करेंगे, लोगों को नौकरियों पर रखेंगे, लोगों को वेतन देंगे, और इस तरीके से क्या होगा कि लोगों के जेब में जब पैसा आएगा तो एक प्रकार की आर्थिक मांग पैदा होगी और फिर नए उद्योग धंधे स्थापित होंगे और जो हमारी अर्थव्यवस्था है वो तेजी से आगे बढ़ेगी। लेकिन जरा सोचिए कि अमीरों को जो मदद दी गई, अगर उन्होंने उस मदद के संदर्भ में उद्योग धंधे स्थापित नहीं किए, अगर वो उस लाभ को अपने पास लेकर के बैठ गए, तो फिर ऐसे में अमीर और अमीर होते हुए चले जाएँगे और जो एक बहुसंख्यक आबादी है जिसके पास संसाधन नहीं है वह और गरीब होती चली जाएगी। लेखक आगे कहते हैं कि सत्ता का केंद्रीकरण लगातार बढ़ता हुआ दिखाई पड़ता है। जिनके पास राजनीतिक मदद है, जिनके पास आर्थिक मदद है, सत्ता पक्ष उनका ध्यान रखता हुआ दिखाई पड़ता है। इसके अलावा लेखक कहते हैं कि जिन सुधारों को साहसिक सुधार कहा जा रहा है, वो केवल कुछ लोगों को लाभ पहुंचाते हुए दिखाई पड़ते हैं, ना कि जो वंचित वर्ग है उसको लाभ पहुंचाते हुए दिखाई पड़ते हैं। इसके अलावा 2022 में हम अपनी आज़ादी की पिछहत्तरवीं वर्षगांठ को मनाएँगे और 1947 में जवाहरलाल नेहरू ने जो भाषण दिया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि भारत की भाग्य वधु से चिर प्रतीक्षित मुलाकात होगी, तो क्या वो चिर प्रतीक्षित मुलाकात भारत की हो गई? क्या भारत ने सपनों का वो भारत बना लिया जिसका लक्ष्य निर्धारित किया था हमने 1947 में? लेखक इस पर एक प्रश्न चिन्ह खड़ा करता है। लेखक कहते हैं कि दुनिया के गरीबों की एक सबसे अधिक संख्या भारत में है और भारत को अपने आर्थिक विकास को शेयर बाजार की ऊंचाई से नहीं बल्कि मानव विकास के सूचकांक पर मापना चाहिए। हमारा जो आर्थिक विकास का मॉडल है वो बहुसंख्यकों के कल्याण पर आधारित होना चाहिए। आइए स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं। अगला समाचार पेज संख्या सात से लिया गया है। जीएस थ्री इकोनॉमी के साथ में जोड़ेंगे इसको। A road to progress for women dairy farmers, cooperative and unions are a pathway to financial stability. आइए देखते हैं। इस आलेख में इस विषय को उठाया गया है कि महिला डेयरी किसान जो हैं उनको सहकारी समितियों और सहकारी संघ के माध्यम से वित्तीय स्थिरता की तरफ लेकर के जाया जा सकता है। और इस संदर्भ में कुछ केस स्टडी भी हुए हैं जो कि बहुत उत्साहजनक परिणाम लेकर के आए हैं। और जो ग्रामीण क्षेत्रों की एक आर्थिक सुदृढ़ता को बढ़ाने के लिए प्रयास किए जा रहे हैं, उसमें महिला डेयरी किसान हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण हो सकते हैं। आइए देखते हैं जरा, महिला डेयरी किसानों से जोड़ करके हम लोग देखते हैं श्वेत क्रांति को, भारत में दुग्ध क्रांति। तो दुग्ध क्रांति को आगे बढ़ाने के लिए, श्वेत क्रांति को आगे बढ़ाने के लिए जो ऑपरेशन फ्लड चलाया गया, उसकी सफलता में दो बड़ी प्रमुख बातें थीं। पहला, छोटी भूमिखंड वाले किसान और ऐसे किसान जिनके पास दो से पांच गाय थी, और यहाँ पर महिलाओं की प्रमुखता देखी गई। तो ये एक ऐसा विशेष बिंदु है जिस पर हमें ध्यान देना चाहिए। और जो सफलता ऑपरेशन फ्लड के माध्यम से प्राप्त की गई, उस सफलता को अन्य क्षेत्रों में दोहराने का प्रयास किया जाना चाहिए। आगे देखते हैं जरा। अब यहाँ पर एक संस्थान है इंटरनेशनल डेवलपमेंट रिसर्च सेंटर, उसका एक शोध है कि महिला किसान प्रशिक्षण को अगर बढ़ावा दिया जाए, इसके अलावा इन महिला किसानों को अगर वित्तीय सहयोग दिया जाए तो सफलता की संभावनाएँ बहुत तेजी से बढ़ जाती हैं। और इस बात को नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड के द्वारा भी स्थापित किया गया है। अगर हम बात करें एनडीडीबी की, तो एनडीडीबी महिला किसानों के लिए ऐसे ही कई सारे प्रशिक्षण कार्यक्रम चलाता है, जिसके माध्यम से पशु स्वास्थ्य, पशुओं को चारा, इसके अलावा साफ तरीके से दुग्ध का उत्पादन कैसे किया जाए, तकनीक की मदद कैसे ली जाए, तो इन सब के बारे में महिला किसानों को प्रशिक्षित करने का प्रयास किया जा रहा है और इसके परिणाम बड़े उत्साहजनक हैं। यहाँ पर एक शोध सामने आया विमेन डेयरी कोऑपरेटिव सोसाइटी का, जिन्होंने बताया कि अगर महिला किसानों की आय बढ़ी जो डेयरी उद्योग के साथ जुड़ी रही, तो उन्होंने बहुत जल्दी ही अपने कच्चे घर को पक्के घर में बदला और उनके घर में जो बच्चे रहे उनकी शिक्षा तक पहुंच आसान हुई। इसी संदर्भ में भीलवाड़ा, जो कि राजस्थान में है, इसकी मिल्क यूनियन का उदाहरण दिया गया कई सारे किसान महिलाओं का जिन्होंने पक्के घर बनाए। इसके अलावा श्रीजा महिला दुग्ध उत्पादक कंपनी जो कि एनडीडीबी के सहयोग से स्थापित की गई, करीब 400 करोड़ से अधिक का टर्नओवर है इनका। कई हजार महिला डेयरी किसान जुड़े हुए हैं इनके साथ में। इसके अलावा अभी हाल ही में अमूल ने उन 10 महिला लखपतियों की सूची जारी की। वास्तव में ये जो महिला डेयरी किसान है हमारी, उनकी सूची है, जिन्होंने अमूल को दूध बेच करके लाखों रुपए कमाए। ये बहुत उत्साहजनक आंकड़े हैं। अगला समाचार पेज संख्या 6 से लिया गया है, जीएस टू गवर्नेंस के साथ में इसको हम जोड़ सकते हैं। बहुत ही आशाजनक आलेख है ये। Remoteness is no hindrance to academic excellence. आइए देखते हैं जरा क्या-क्या बातें यहां पर की गई हैं। देखिए, अक्सर ये सवाल उठता है कि सुदूर क्षेत्र में जो भी आप लोग स्थित हैं या शिक्षण संस्थान स्थित हैं, तो उनकी जो शैक्षिक उत्कृष्टता है उस पर एक सवाल खड़ा हो जाता है कि आ, ऐसा शैक्षणिक संस्थान जिसके आसपास कोई उद्योग नहीं स्थित है, शहरों से बहुत दूर स्थित है, तो क्या वहां पर जो शिक्षा की गुणवत्ता होगी क्या वो अच्छी होगी? तो लेखक कहते हैं कि जी नहीं, शिक्षण की जो गुणवत्ता है वो मुख्य रूप से इस बात पर निर्भर करती है कि वहां पर जो शिक्षक हैं वो कैसे हैं, शिक्षा किस प्रकार से दी जा रही है, सारी चीजें इस बात पर निर्भर करती हैं। कोई शैक्षिक संस्थान कितना दूर स्थित है इस बात से कोई विशेष फर्क नहीं पड़ता। अब यहां पर लेखक कुछ हमारे लिए सुझाव भी रखते हैं। वो कहते हैं कि जैसे किसी शैक्षणिक संस्थान के अंदर में जब कोई नया छात्र आता है, खास तौर पर ऐसे छात्र जो क्षेत्रीय भाषाओं से आते हैं, तो उनके भाषा कौशल पर ध्यान दिए जाने की आवश्यकता रहती है ताकि वो अपनी कक्षाओं के अंदर में अपने अध्ययन को ठीक से आगे बढ़ा सकें। इसके अतिरिक्त वो अपने पाठ्यक्रमों में जिन उपकरणों को देखने वाले हैं, उन उपकरणों को समझने पर विशेष ध्यान दिया जाए। कुछ ऐसे इंडक्शन प्रोग्राम यहाँ पर चलाए जाएँ जो कि इन छात्रों को जो है शैक्षणिक संस्थान के साथ में जोड़ पाए। लेखक आईआईटी मंडी का उदाहरण देते हैं कि वहाँ पर पाँच सप्ताह का इंडक्शन कार्यक्रम चलाया जाता है इसी संदर्भ में, लेकिन कुछ समस्याएँ भी हैं सामने। जैसे समस्याओं में क्या है, अध्यापकों की जो नियुक्तियाँ हैं वो कम संख्या में है, नियुक्तियाँ करने वाली समिति में पारदर्शिता का अभाव। अगर इन विषयों को हम लोग एड्रेस कर ले जाएँ तो निश्चित रूप से शैक्षणिक संस्थानों की गुणवत्ता को और बेहतर किया जा सकता है। लेखक यहाँ पर कहते हैं कि शोध और नवाचार केवल जो पुराने और स्थापित विश्वविद्यालय हैं केवल वही नहीं हो सकते हैं, नए विश्वविद्यालयों में भी ये किए जा सकते हैं। और फिर से वो उदाहरण देते हैं आईआईटी मंडी का, जो कि हिमाचल प्रदेश में स्थित है। वो कहते हैं कि अटल नवाचार रैंकिंग में आईआईटी मंडी पिछले साल सातवें स्थान पर था और आईआईटी मंडी को भूस्खलन चेतावनी प्रणाली का विकास करने के लिए स्कॉच अवार्ड भी दिया गया। और जरा ध्यान दीजिएगा, हमारे जो आईआईटीज हैं वहाँ पर वर्तमान में इस विषय पर ध्यान दिया जा रहा है कि जिस क्षेत्र में कोई भी आईआईटी स्थित है तो उस क्षेत्र के अंदर में जो समस्याएँ हैं उन समस्याओं को सुलझाने के लिए तकनीकी स्तर पर क्या निदान किए जा सकते हैं, क्या समाधान प्रस्तुत किए जा सकते हैं, इसके लिए उस आईआईटी के अंदर में शोध और नवाचार को बढ़ावा दिया जाए। तो आईआईटी मंडी ने, जैसे हिमाचल प्रदेश का क्षेत्र है तो भूस्खलन बड़ी एक सामान्य समस्या है वहाँ पर, तो अगर इसकी चेतावनी लोगों को समय से मिल जाएगी तो जान माल की रक्षा भी हो पाएगी। आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ से। लेखक यहाँ पर दो उदाहरण देते हैं, एक तो कॉर्नेल विश्वविद्यालय का, जो कि न्यू इंग्लैंड के ग्रामीण क्षेत्र में स्थित है और इसके आसपास कोई कंपनियाँ वगैरह स्थित नहीं है, फिर भी इस विश्वविद्यालय के अंदर में शोध और नवाचार का स्तर बहुत अच्छा है। और लगभग ऐसी ही स्थिति ओकिनावा विश्वविद्यालय जापान की भी है, जो कि एक सुदूर क्षेत्र में स्थित है, लेकिन शैक्षणिक उत्कृष्टता बहुत शानदार है। आइए स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं यहाँ से। अगला समाचार पेज संख्या तेरह से लिया गया है, G S to I R से इसको हम लोग जोड़ लेंगे। और न्यू पेंडेमिक ट्रीटी की बात करते हुए नजर आ रहे हैं टेड्रोस एडनैम साहब, जरा देखते हैं इसको। देखिए, वर्तमान महामारी ने इस बात को तो हमें समझा दिया कि दुनिया के अंदर में जो वायरस वगैरह हैं इनकी जानकारियाँ लगातार साझा होती रहनी चाहिए, बीमारियों के बारे में जानकारियाँ साझा होती रहनी चाहिए, ताकि अगर कोई ऐसी भयानक बीमारी आती है तो उसका सामना किया जा सके। और इन्हीं सब चीजों को ध्यान में रखते हुए भविष्य के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय महामारी संधि की जरूरत महसूस की जा रही है, जिस पर यूरोपीय संघ 25 देशों के नेता और WHO ने मिलकर के चर्चा की। उद्देश्य था हानिकारक वायरसों की जानकारी, इसके अलावा महामारी को रोकने में उसके दुष्प्रभावों को कम करने में तकनीक हमारी मदद कैसे कर सकती है। इसके अलावा वैक्सीन का निर्माण तेजी से कैसे हो, तो इन सारे लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए हमें एक संगठित विचार की आवश्यकता है, जिसके लिए एक अंतर्राष्ट्रीय महामारी संधि जरूरी होगी भविष्य के लिए। अगला समाचार पेज संख्या छह से लिया गया है, G S two I R के साथ में इसको हम लोग जोड़ेंगे और भारत और बांग्लादेश के संबंधों के ऊपर प्रकाश डाला गया है इसके माध्यम से। और मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा स्टूडेंट्स कि इस आलेख के बारे में, इससे जुड़े हुए विषयों को हम लोग 28 मार्च 2021 को जो सत्र हुआ था उसमें संबोधित कर चुके हैं। तो आप लोग उस सत्र को देख लेंगे और आपको एक पूरा यहाँ से आइडिया मिल जाएगा, फिर इसको आप लोग पढ़ लेंगे, सारा मामला स्पष्ट हो जाएगा आपको। आइए आगे बढ़ेंगे, यहाँ से हम लोग देखते हैं सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण समाचारों को। तो यहाँ पर पेज संख्या एक से लिया गया है इस समाचार को और भारत का जो हमारा पूर्वोत्तर का क्षेत्र है, म्यांमार के अंदर में जिन लोगों पर अत्याचार हो रहे हैं वो मिजोरम, मणिपुर के रास्ते हमारे देश के अंदर में आ रहे हैं। और वहाँ के जो राज्य की सरकारें हैं, जैसे मिजोरम की अगर मैं बात करूं तो उन्होंने कहा कि हमें नहीं पता है कि ये लोग कब तक हमारे देश में रहेंगे, तो ऐसे में इन लोगों को मनरेगा के अंदर में हम काम देने का प्रयास करेंगे। अब यहाँ पर केंद्र सरकार का क्या रुख होता है वो भी देखने वाला होगा यहाँ पर। अब यहाँ पर आप लोगों के लिए प्रारंभिक परीक्षा के लिहाज से एक महत्वपूर्ण बिंदु है Tiau नदी। स्टूडेंट्स ध्यान रखेंगे, ये नदी जो है भारत म्यांमार की सीमा पर है, जो मिजोरम का हमारा क्षेत्र है वो और म्यांमार का क्षेत्र, इसके बीच में सीमा बनाती है नदी ये। तो इसको पार करके लोग जो है भारत की तरफ आ रहे हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ से। आप पेज संख्या आठ से लिया गया है समाचार को। लाइकेनाइड तितलियों की खोज की गई है भारत के अंदर में, बिल्कुल नई प्रजातियां हैं। और जो ये खोज दल था इसमें सब लोग जो हैं वो भारत के ही थे। पहली बार ऐसा हुआ है भारत के अंदर में कि पूरा खोज दल ही भारतीय था और उन्होंने इन तितलियों की खोज की। कहां पर खोजा है इसको? तो अगस्त्य मलाई का जो पश्चिमी घाट का क्षेत्र है, केरल और तमिलनाडु वाला, वहां पर ढूंढा है। आप लोग मानचित्र पर देख सकते हैं अगस्त्य मलाई हिल्स का क्षेत्र जो है ये तो केरला और तमिलनाडु से संबंधित है। आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ से। पेज संख्या आठ से लिया गया है इस समाचार को भी। आ, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि वो जो पॉक्सो अधिनियम है आ, इस बात को जानना चाहता है कि क्या इसको जो है जो माइनर्स हैं उनके खिलाफ भी क्या इसका प्रयोग हो सकता है, क्योंकि ऐसे ही संबंध में तमिलनाडु में एक मामला सामने आया था, फिर वो सुप्रीम कोर्ट के पास भी पहुँचा। तो पॉक्सो अधिनियम गाहे बगाहे चर्चा में बना ही रहता है, तो आप लोगों को इसका फुल फॉर्म और इससे जुड़े हुए जो संबंधित विषय हैं वो बहुत बार पढ़ाए जा चुके हैं, तो जरा विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है। फुल फॉर्म एक तो देख लेंगे आप लोग, और पॉक्सो अधिनियम में बालक की परिभाषा क्या है, तो 18 वर्ष से कम उम्र का जो भी है, जो है इन्हें एक बालक के अंतर्गत जो है रखा जाता है। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर हम लोग। पेज संख्या 10 से है वर्तमान समाचार। जयशंकर साहब की मुलाकात हुई है, जो कि भारत के विदेश मंत्री हैं, और इनकी मुलाकात हुई है तजाकिस्तान के जो राष्ट्रपति हैं आप उनके साथ में, और दुशांबे में जो है ये मुलाकात हुई है। अब यहाँ पर भारत ने इस बात को उठाया कि अफगानिस्तान के अंदर में जो तालिबान के साथ जो वार्ता चल रही है शांति प्रक्रिया को बनाने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए, भारत भी वहाँ पर एक हद तक शामिल है। तो जो पड़ोसी देश है उनको बहुत चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, तो हम मिल करके क्षेत्रीय शांति के लिए काम करेंगे। तो अब यहाँ पर दो विषय हमारे सामने आते हैं, एक तो हार्ट ऑफ़ एशिया आता है, एक तो आता है तापी। जो तापी विषय है हमारे सामने, ये मध्य एशिया के साथ में जो है भारत के जुड़े हुए जो प्रोजेक्ट्स हैं वहाँ पर जाके जुड़ता है। हार्ट ऑफ़ एशिया के पहले हम लोग बात कर लेते हैं, तो 2011 में इस्तांबुल से शुरुआत हुई थी। इसको इस्तांबुल प्रोसेस भी कहते हैं, एक और नाम है इसका ये, और इसका उद्देश्य है अफगानिस्तान में स्थिरता और समृद्धि को बढ़ावा देना। तापी परियोजना की बात करते हैं तो इसमें तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और भारत शामिल है। गैस पाइपलाइन परियोजना है ये जो है, मध्य एशिया के जो गैस फील्ड हैं उनके साथ भारत को जोड़ने का एक महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट है ये। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं मानचित्र पे तुर्कमेनिस्तान है यहाँ पर, ये अफगानिस्तान फिर पाकिस्तान से होते हुए भारत के क्षेत्र तक जो है इसको लाने का प्लान है। आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स हम लोग यहाँ से कुंगफू काइंडनेस पेज संख्या 12 से लिया गया है इस समाचार को। ड्रुकपा जो है बौद्ध भिक्षुणियों का एक संघ होता है और इनके जो मानवाधिकारों के लिए जो काम किए गए हैं इनके द्वारा उसको रिकॉग्नाइज किया गया है यूरोपीय परिषद की संसदीय सभा के द्वारा, और इनको वैक्लेव हैवेल मानवाधिकार पुरस्कार 2020 जो है के लिए इनको एक तरीके से नामांकित किया गया है यहाँ पर। तो अब बाकी क्या होता है वो तो सब एक अलग बात है, लेकिन यहाँ पर इनको शॉर्टलिस्ट तो किया गया है, आप यहाँ से देख सकते हैं इसको। तो आप लोग ध्यान रखेंगे ड्रुकपा को। ड्रुकपा जो है बौद्ध भिक्षुणियों का एक समूह है। आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ से और अगला समाचार पेज संख्या चौदह से लिया गया है। Work with India on funding infra Sitharaman urges NDB new development bank से संबंधित है। बहुत बार चर्चा में रहता है स्टूडेंट्स ये। वी शेप्ड रिकवरी की खूब सारी बातें हुई हैं बार बार। आशा करता हूँ कि आप लोग समझ रहे होंगे वी शेप्ड रिकवरी को भी। और न्यू डेवलपमेंट बैंक की बात करें अगर हम लोग तो इसकी स्थापना 2014 में हुई और ब्राज़ील के फोर्टालेजा में छठे ब्रिक्स शिखर सम्मेलन के दौरान इसको स्थापित किया गया। इसमें एक बड़ी खास बात यह है कि प्रत्येक भागीदार देश को समान मताधिकार दिया गया है और किसी भी देश को वीटो की शक्ति यहाँ पर नहीं दी गई है न्यू डेवलपमेंट बैंक के अंदर में। आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स हम लोग। प्रारंभिक परीक्षा अभ्यास प्रश्नों को देख लेते हैं और पहला प्रश्न है निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से कथन सही है या है? तो पहला है, वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद स्वतंत्रता के बाद स्वायत्त निकाय के रूप में स्थापित की गई थी। दूसरा है, अर्कोट रामास्वामी मुदलियार ने सीएसआईआर के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। तीसरा है, यह शिक्षा मंत्रालय के अधीन कार्य करती है। चौथा है, प्रधानमंत्री सीएसआईआर के पदेन अध्यक्ष के रूप में कार्य करते हैं। विकल्प है केवल एक और दो, केवल दो और चार, केवल दो, तीन और चार, एक, दो, तीन और चार। अगला प्रश्न है, उन्नत स्वच्छ ऊर्जा संस्थान के तहत भारत किस देश के साथ सहयोग करता है? विकल्प हैं इजराइल, फ्रांस, संयुक्त राज्य अमेरिका, जर्मनी। अगला प्रश्न है, डीप टेक शब्द का सबसे अच्छा वर्णन क्या है? विकल्प हैं प्रौद्योगिकी जो दिन प्रतिदिन के अनुप्रयोगों में अंतर्निहित है। दूसरा है वास्तविक अभियांत्रिकी नवाचार या वैज्ञानिक प्रगति पर आधारित प्रौद्योगिकी जो पर्याप्त वैज्ञानिक या अभियांत्रिकी चुनौतियों का समाधान प्रदान करती है। अगला विकल्प है प्रौद्योगिकी जो कृत्रिम बुद्धिमत्ता, रोबोटिक्स, स्वचालन, अंतरिक्ष अभियांत्रिकी और साइबर सुरक्षा को एक साथ लाती है। आखिरी है प्रौद्योगिकी जो कमज़ोर वर्गों के पहुँच से बाहर और महँगी है। आगे बढ़ते हैं, वरुण किसके मध्य एक संयुक्त नौसैनिक अभ्यास है? तो विकल्प है भारत और जापान, भारत और फ्रांस, भारत ब्रिटेन और फ्रांस, भारत बांग्लादेश, म्यांमार और थाईलैंड। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से कथन सही है या है? तो यहाँ पर हमारे सामने पहला कथन है, समान नागरिक संहिता संपूर्ण देश के लिए एक कानून का प्रावधान करेगा जो सभी धार्मिक समुदायों पर उनके व्यक्तिगत मामलों जैसे शादी, तलाक, विरासत, गोद लेने आदि के लिए लागू होगा। दूसरा है, संविधान के अनुच्छेद 44 में यह प्रावधान है कि राज्य भारत के पूरे क्षेत्र में नागरिकों के लिए एक समान नागरिक संहिता को सुरक्षित करने का प्रयास करेगा। तीसरा है, अनुच्छेद 44 राज्य नीति के निर्देशक सिद्धांतों में से एक है और इसलिए न्यायसंगत नहीं है, लेकिन इसमें निहित सिद्धांत शासन व्यवस्था में मौलिक है। विकल्प है केवल एक, केवल एक और दो, केवल दो और तीन, एक, दो और तीन। आगे चलते हैं।
प्रायः चर्चा में रहने वाली Tiau नदी किस अंतरराष्ट्रीय सीमा के एक भाग का निर्माण करती है? भारत चीन, भारत भूटान, भारत म्यांमार, चीन और म्यांमार। बड़ा आसान सा प्रश्न आ गया, अभी आपको बता के आ रहा हूँ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से कथन गलत है? तो कथन एक है, लैंगिक अपराधों से बच्चों का संरक्षण अधिनियम 2012 एक लिंग तटस्थ कानून है। दूसरा है, यह अद्वितीय भी है क्योंकि यह अभियुक्त पर सबूत का भार अधिरोपित करता है। तीसरा है, अधिनियम की एक और विशेषता यह है कि यह आपराधिक न्याय प्रणाली को बाल सुलभ बनाने और पुनः आघात को रोकने के लिए प्रक्रियाएँ निर्धारित करता है। विकल्प है केवल एक, केवल दो, केवल तीन, उपर्युक्त में से कोई नहीं। अगला प्रश्न है, अगस्त्य मलाई पर्वत श्रृंखला किन दो राज्यों की सीमा के मध्य स्थित है? कर्नाटक और महाराष्ट्र, तमिलनाडु और केरल। कर्नाटक और तमिलनाडु, कर्नाटक और केरल। आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स। अगला प्रश्न है, अफगानिस्तान से संबंधित हार्ट ऑफ़ एशिया सम्मेलन को और किस नाम से भी जाना जाता है? इस्तांबुल प्रक्रिया, दोहा संवाद, काबुल प्रक्रिया, शांग्रीला संवाद। अगला प्रश्न है स्टूडेंट्स, तापी गैस पाइपलाइन निम्नलिखित में से किन स्थानों से होकर गुजरती है? हेरात, कंधार, काबुल, क्वेटा, मुल्तान, फाजिलका। विकल्प है आपके सामने एक, दो, तीन, चार और छह, एक, दो, चार, पाँच और छह, तीन, चार, पाँच और छह, दो, तीन, चार, पाँच और छह। आगे बढ़ते हैं। वैक्लेव हैवेल मानवाधिकार पुरस्कार किसके द्वारा स्थापित किया गया था? संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद, स्वीडन की सरकार, यूरोपीय परिषद की संसदीय सभा, उपर्युक्त में से कोई भी नहीं। अगला प्रश्न है स्टूडेंट्स, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से सही है या है? तो कथन एक है, न्यू डेवलपमेंट बैंक ब्रिक्स देशों द्वारा स्थापित एक बहुपक्षीय विकास बैंक है। दूसरा है, इसे 2014 के फोर्टालेजा घोषणा के माध्यम से स्थापित किया गया था। तीसरा है, बैंक में चीन और रूस की हिस्सेदारी सबसे ज़्यादा है। विकल्प है केवल एक, केवल एक और दो, केवल एक और तीन, एक, दो और तीन। आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी एक कृत्रिम झील है? तो विकल्प है आपके सामने कोडाई कनाल तमिलनाडु, कोलेरू आंध्र प्रदेश, नैनीताल उत्तराखंड, रेणुका हिमाचल प्रदेश। आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स, मुख्य परीक्षा अभ्यास प्रश्न को देखते हैं। पहला प्रश्न है आपके सामने, संपत्ति का असमान वितरण भारत के आर्थिक विकास के मॉडल के सामने क्या चुनौतियाँ प्रस्तुत करता है? आलोचनात्मक मूल्यांकन कीजिए। 250 शब्द 15 अंक। तो उत्तर की संरचना की बात करेंगे तो भूमिका में सबसे पहले आप लोग बताएँगे संपत्ति का जो असमान वितरण है इसका आशय क्या है। फिर हम लोग यहाँ पर जो है चर्चा कर लेंगे भारत का वर्तमान जो आर्थिक विकास मॉडल है वो किस सिद्धांत पर काम करता है। तो आप लोग यहाँ पर जो है ये जो अधोमुखी निस्यंदन का सिद्धांत है, उससे जोड़ करके आप इसको समझाइएगा, जिसमें मैंने अभी आपको बताया था कि कैसे पूंजीपतियों को आर्थिक मदद दे करके यह आशा की जाती है कि उनको जो लाभ मिले हैं वो नौकरियों के रूप में, वेतन के रूप में जो है समाज के दूसरे निचले वर्गों तक पहुंचेंगे। फिर इसकी कमियों को आप सामने रखेंगे। वर्तमान महामारी ने जो चुनौतियां उत्पन्न की हैं उनकी चर्चा हम लोग कर देंगे कि अमीर और अमीर होते गए, गरीब और गरीब होते गए। अमीर तो फिर भी रिकवर होकर आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन गरीब कैसे रिकवर होंगे, कैसे आगे बढ़ेंगे, ये सब कुछ जो है एक भविष्य के गर्भ में छुपा हुआ है। वंचितों के सामने जो समस्याएं हैं उन समस्याओं को आप उठाकर बता देंगे तो इन सबसे मुख्य भाग बहुत अच्छा सा बन पड़ेगा। फिर विकास की एक जो वैश्विक राह बताई जाती है और स्थानीय स्तर पर उस राह से क्या लाभ हो सकते हैं या नहीं हो सकते हैं, या स्थानीय स्तर पर विकास की एक अलग रणनीति होनी चाहिए, इन सब विषयों को निष्कर्ष में आप संबोधित करते हुए इसको लिखेंगे। इसके बाद अगला प्रश्न देखते हैं, महिला डेयरी किसान ग्रामीण समृद्धि की वाहक हो सकती हैं, टिप्पणी कीजिए, 150 शब्द 10 अंक। तो उत्तर की संरचना में सबसे पहले तो आप लोग महिला डेयरी किसानों का एक परिचय और ऑपरेशन फ्लड से इसको जोड़ देंगे तो बहुत अच्छा एक आपका परिचय बन जाएगा। इसके बाद में मुख्य भाग में आप जब जाएंगे तो महिला डेयरी किसानों के जो कार्य हैं, जो उपलब्धियां मैंने केस स्टडीज आप लोगों को बताई थी, राजस्थान की बात की थी, श्रीजा की बात की थी, अमूल की बात की थी, उनको बता देंगे। फिर इनके सामने जो चुनौतियां मौजूद हैं उन चुनौतियों की बात कर देंगे, तो इससे मुख्य भाग आपका अच्छे से लिख जाएगा। इसके बाद में फिर सरकारी सहयोग, वित्तीय सहयोग और प्रशिक्षण को अगर और बेहतर बना दिया जाए तो महिला डेयरी किसान भारत की समृद्धि की एक नई कहानी लिखने में सक्षम है। स्टूडेंट्स, मैं आशा करता हूं आज का सत्र आप लोगों को बहुत पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिए। BYJU'S government exam prep channel को आप सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को आप प्रेस कर लेंगे, सारे नोटिफिकेशंस आपको समय से मिल जाएंगे। आज के सत्र को देखने के लिए आप सभी को बहुत आभार।